पगड़ी हमारी इजट है हमारी बेहने हमारी मा उनका सम्मान और अगर आप पंचाइज अलान करते की खीच के लाना है मीडिया के लोग सुलेना तो इतना दम भी रखता है कि खीच के भी लेगाएंगे इस बात को भी आज याद रखना है ये ताना सा ही सरकार जुगेगी और वो आरोपी मेरेशों का वो जेल मी जाएगा बाजशा को ये खबर लग जाएगी कि कुछी घंटों में जो है सारे बोटर सील करने पड़ेंगे तो इतियास गवाए भारत का कि जिनोंने अंग्रेजों के दाज खटे किये वो इस सरकार के दाज भी खटे करके लिखाएंगे किस तरह से गुंडों जैसा बरता उनके साथ हुआ इस अफ्वान के खिलावत बगावत का एलाम करने के लिए आया है देश के प्रदान मंतरी फिर से माफिमान किसानों से कमेरों से महिला पहलवानों से वो बेहने वारा गोरवत की है और रहेगी बहुत बहुत धन्यवाद मुडलाना की ये धर्टी जहां आई देश की बेटियों के समर्थन में जो पंचायत है उस पंचायत में पहुँचे इस छेतर के और आसपास के सभी छेतरों से हैं लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद क्योंकि ये हक हकूब की और पगड़ी की लड़ाई है तो मैं इस मंच का और इस मंच के जो आई जख है जिन्होंने मुझे और इस मंच पर उपढ़ती सभी साथियों को यहां बुलाने का प्रयास किया हमारे भाई जैन चोधरी जी हमारे गवर्णर साथ सत्पाल मलिक जी गुर्णाम सिंग चडूनी जी भाई पुस्पेंदर जी भाई सत्पाल मलिक जी सत्पाल चोधरी जी और कमल ब्राड़ा जी जो हमारे साथ चलके आए हमारी बैन सुमन उड़ा जी जो आई से मंच की सोबा बढ़ा रहे हैं और हमारे ओलम्पियद भाई बजरंग कुनिया जो यहां हमारे बीच उपस्तित है क्योंकि मुझे जाना है मेरे पास आजमगण में एक प्रोग्राम है मगर मेरी दिली इच्छा थी कि जहां अन्याय के खिलाब बिबुल बोजेगा मैं उस लड़ाई को मजबूत करने के लिए आऊंगा तो मैं आप यहां सब को नमस्कार करता हूं जैभीम करता हूं इसलिए करता हूं कि जहां एक तरफ देश की केंद्र की सरकार और जहां सभी परदेशों में भारते जन्ता पर्टी की सरकार है वो इस अन्याय के समर्थन में खड़ी है वही इस देश की किसान का मेरी कौम जो हमेशा से अन्याय के चाहए वो अंग्रेलों का अन्याय हो या किसी और का अन्याय हो जिन्हों ने हमेशा मुकाबला किया उन कौमों ने फिर मान सम्मान और पकड़ी किस लड़ाई नावाई दिये उस लड़ाई को मजबूत करने की जिम्मदारी हम सब की है मैं यहां मंच पर और मंच के सामने आसपास के माहल को भी देख रहा हूँ बहुत गुस्सा है लोगे अंदर बहुत तकलीफ है लोगे अंदर अगर आज अलान हो जाए तो दिल्ली में बैठे बादशा को ये ख़बर लग जाएगी कि कुछी घंटों में जो है सारे बोटर सील करने पड़ेंगे ये ताकत है किसान कमेरों की लेकिन सवाल यह है कि आज मुकाबला किस से है और आज हालाज क्या इसको भी समझना और देखना पड़ेगा अगर मुकाबला उन लोगों से होता जिन में चरित्र है जिनका जमीर जिन्दा है जिनके अंदर इंसानियत है तो मुझे लगता है उनसे मुकाबला करने के लिए पहलवान काभी थे लेकिन मुकाबला उनसे है जो बेहन बेटियों की आवाज को इस अन्यार को दिल्ली की कुर्सी में बैठके नहीं देख रहे हैं या देखने नहीं चाहते मैंना उनको पाता को मानता हूँ और नहीं मैंने बांता हूँ कि उनके नेत्रत में देश की बेहन बेटिया स्वक्षित हैं आपने देखा आज जो हम लोग इकठा हुए हमारा दर्द यहाए कि 28 माई को क्या हुआ जब 28 माई को वो बेटिया जिन्होंने देश का नाम रोशन किया जब 28 माई को महिला पंशाथ के ले निकली तो उनने क्या सहना पड़ा किस तरह से गुंड़े जैसा बरताओं के साथ हुआ और पूरी सरकार में हमारी प्रगड़ी का स्वाशा देखा और हमें बेज़त क्या दिल्ली से उस अपमान को हम लोग नहीं भूले और इसलिए आज जमील पे हमारे लोग या इसलिए बैटे चाहे वो उत्तर प्रदेश से चल करे आँ लोग तो हमारा जीवन बेकार है यह एलान करने के लिए आज हम लोग यहाँ आए और जो जूट तमान तरह का फ्लाए जा रहा है कि एक जाती के लोग लिट रहे हैं ऐसा जूट किसान अंधुल में भी फ्लाए गा ऐसा जूट हरुरु में फ्लाए जाता है लेकिन आप किसान अंधुल अगर आप नहीं मानेंगे तो कुछ दिनों में मानेंगे लेकिन आपकी किसान कमेरों की ताकत के आगे यह ताना साही सरकार जुगेगी और वह आरोपी में रहेश होगा वो जेल भी जाएगा उसको सजा भी होगी यह बात आप याद रखना कि यह किसान कमेरों की धर्ती भी है और बावासाव प्रेट कर सब छोटू राम चोजरी चर्म सिंधियों तमाम आपरूस्त जिनों ने अपने इस किसान कमेरे वर्क पहाग अधिकार के लड़ाई लड़ी आज उनकी एक्ता को बुलंद करने के लिए आम लोग आए और हम यह म साथ रेकता है किसान कमेरों की एकता गाव में रहने वाला किसान कमेरा जो एक दूत्रे का साथी है अगर वह एक जुट हो जाएगा भाईचारा बनाएगा इनकी नफ्रत के जेंड़े में नहीं आएगा और हाक हकूक की लड़ाई सड़क पे लड़ेगा अपने नेताव के अपने लीडर के हक हकूक उनके निर्देश में काम करेगा तो मेरा एमानना है कि आज नहीं तो बहुत जल्द ये सरकार भुटनों बे आएगी और देश के परदान मंतरी फिर से माफिमांग किसानों से, कमेरों से, महिला पहलवानों से, हमारे पुरुष पहलवानों से, हम गुंड़े गाप आरोपी का साथ दिया और मेरा आपना जैसे जैसे आपकी पंचायत मरेंगी जैसे जैसे आपका धंडा धंडा एक दुट हो जाएगा वैसे वैसे वो दिन करीब आता जाएगा मुझे एक सिकायत है आप से और यह कहना जरूरी है आज हमें अपनी पगडियों को अपनी बेहनों के सम्मान में इकत्था कर लेना चाहिए जब बात आन पर आजाए जब बात इचक पर आजाए तो फिर हमें अपने नाग को नहीं देखना चाहिए अपनी पगड़ी को नहीं देखना चाहिए हमारी पगड़ी हमारी बेहने हमा कि अपने या अफने एपने आपसे करना हाज हमें अपनी पगड़ी की नई अपनी है को मजबूर्ट करने की जुरुत ऑफ हमें शर्वे वर्वा बनने की नई हम रखशा के आरे उनका अपने हिससे में इस जीत को लेने की नई ये बैन बेटिया हमारी पहलवाँ जीते हमारे कंदों पैस सब लोगों के इसलिए मैं उसे कहना चाहता हूं अगर वाके में जीत रहा है तो एक जुठों के लड़ों और हमारे पास गार्जल के रूम में गवर्नर साथ बैठे हैं दो तील मसले जो उन्होंने उठा रखे हैं चाहिए वह फुल्वामा का हो या किसानो के लिए मस्पी की गारंटी का हो या मैदूरों के लिए नियुनतम वेतन का हो वो तभी कामियाब हो पाएगा जब हम इकठे हो के इस लड़ाई को लड़ेंगे वर्ले टुकड़ों में बढ़के हम कभी जीत नहीं सकते हैं मैं आपको अपने समाज की दुप से किसान कमेरे समाज की लफ से गारंटी देता हूं कि जहां इस सम्मान की लड़ाई में बज़न यहां बैठे हैं पूछ लो जी दिन से हम लोग लड़ना हमने सुरुबात किया था एक दिन मुझसे गल्दी हुई कि हमारे लोगों ने जहारकर में सवार रक्षी वेती मैं उलान करकर कहा हूं देश के पृदान मंतर जी सुनेंगे अगर उस तिन महाँ होता मैं बहुत दुखी इस बात से मैंने कहा ज़ारगान के मैंस पर जब मैंने सुना तो किसी ताकतवर को मैं अपनी बेहनों के संबान से नहीं खेलने देता हुटिन जो हुआ हुआ मुझे इस बात की टीस जीवन के आखरी च्छन पक रहेगी कि किस तरह खून के आसुज लोगों ने रोहे लेकिन उसका बदला लेना उसका एक मातर कारण इस तरीका यही है कि हमें उस किसाल कमेरे की आवाज को मजबूत करना है और मैं आप से कहना चाहता हूँ हमारे खात के लोगों से मैंने कहा कि कते होंकर लडॉई कते होके अगर भुदा और इसमांदा लोगों से होता तो पहलवाद के kuin कि एग अपनचाइज कि घोचना हुई तो आपने दीखा केंसिल होगी जिस दिन आपने एलान कर दागी खट्टे होंके दिल्ली की तरफ चलेंगे उस दिल वह पुलिस गिरफतार करके उसको जेल भी भी भेदेगी आप मेरी बात को याद रखना बस मैं आपसे ये कहने के लिए आया हूँ और यहाँ जो हमारे समारी नेता है भीमारी इतियास आपको याद रखे कि आपने बैनों के सम्मान की रख्सा करी और जहाँ आवाज देगी पंचाइट फिर कहा रहा हूँ इकटे रहना एक जूट रहना बंद मुठी रहना जहाँ आवाज देगी जहाँ किसान कमेरों के आवाज पे पसीना बहेगा मैं आपसे वाद हम भी रखता है कि खीच के भी लेगा हैंगे इस बात को भी आज याद रखना क्योंकि सविधान को मानते हैं कानून को मानते हैं इसलिए चुप हैं अगर सविधान कानून को ना मानते हैं किसी को इतनी जाय नहीं देते कि हमारी हमारी फंगडी से खेल ले वह बैने हमारा हो रहती है और लो और उनकी तरह उन्के सम्मान प्याख उठाने वाले याद रखे इस सक्ता के दम पे याद रहता है तोаг तनन